Hello students, आज इस वीडियो में हम exercise 6.5 से question number 102 solve करेंगे Question number 1 है, PQR is a triangle right angled at P वहाँ गया कि PQR एक triangle है और right angled at P है देखे, right angle यानि 90 degree देखे, अब दिया गया right angled at P, यानि P point पे 90 degree का angle बन रहा है If PQ is equal to 10 cm and PR is equal to 24 cm अगर PQ 10 cm है और PR 24 cm है, find QR तो हमें इसमें QR find करना है तो देखे, यहाँ पर मैंने एक right angle triangle बना दी है PQR देखे, आप इसमें चाहे तो QR यहाँ ले सकते थे और R यहाँ ले सकते थे अब इसमें दिया गया है कि PQ 10 cm है और PR 24 cm है और point P पे 90 degree का angle बन रहा है यह जो sign है दिखाता है कि point P पे 90 degree का angle बन रहा है ठीक है, अब इसमें हमें यह QR find करनी है हमें यह side QR पता करनी है कितने cm है अब देखे, यह जो PQR है, यह एक right angle triangle है right angle triangle कौन से होती है, ऐसी triangle जिसमें एक angle 90 degree का हो वो right angle triangle कहलाती है तो यहाँ पे देखे, इस triangle में यह जो angle है, यह 90 degree का है तो यह जो triangle P के वार है, यह right angle triangle है अब देखे, right angle triangle में पाइथागोरस theorem लगती है पाइथागोरस theorem कहती है कि एक right angle triangle में बड़ी side का square बाकि की two sides के square के sum के equal होता है जो बड़ी side होती है, वो hypotenuse होती है और बाकि की two sides में से एक base होती है और दूसरी height होती है यानि हम यह कह सकते हैं कि hypotenuse का square equal होता है base का square plus height का square तो देखे, using pythagoras theorem in right angle triangle P के वार तो हम इस triangle P के वार में pythagoras theorem यूज़ कर रहे है pythagoras theorem कहती है कि hypotenuse का square equal होता है base का square plus height का square अब देखे, hypotenuse कौन से होती है, 90 degree के angle के सामने वाली जो side होती है, वो hypotenuse होती है तो यहाँ पर देखे, यह है 90 degree का angle, यहाँ बन रहा है इसके सामने वाली side कौन सी है, इसके सामने वाली side है QR तो यहाँ पर यह जो QR है, वो hypotenuse है तो hypotenuse क्या है, QR तो देखे हाइपोटेनियूस का स्क्वेर है तो यानि क्यो आर का स्क्वेर इस इक्वल टू बेस का स्क्वेर अब बेस क्या है इसमें जो ये नीचे की तरफ ये साइट बनी हुए है ये base है, base है इसमें pko, तो base का square यानि pko का square, फिर plus height का square, और ये जो pr है, ये इसमें height है, height क्या है, pr, तो height का square यानि pr का square, अब देखें qr का square ऐसी लिखेंगे, equal to, pko का square है, अब देखें pko क्या दी गई है, 10 cm, ठीक है, तो pko का square यानि 10 का square, फिर plus pr का square, pr कितने centimeter है, 24 cm, तो हम यहां लिख लेंगे 24 का square, pr का square था ना, तो यानि 24 का square, अब देखें qr का square, ऐसी लिखा, is equal to 10 का square, अब देखें 10 का square का मतलब है, कि यहां पर 10 को 2 बार multiply करेंगे, तो देखें, 10 को 2 बार multiply करने पर क्या आएगा, 10 को 10 से multiply करा, 100 आगया, तो यानि 10 का square क्या आया, 100, तो मैं यहां लिख लूँँगी 100, फिर plus 24 का square है, 24 का square यानि 24 को 2 बार multiply करेंगे, 24 into 24, तो देखें, 24 को 2 बार multiply करने पर क्या आएगा, 576 आएगा, तो 24 का square क्या आगया, 576, फिर देखें, क्योँ आर का square यह ऐसी लिखा, equal to 100 plus 576, इन दोनों को plus करेंगे, तो क्या आएगा, 676 आएगा, अब देखें, क्योँ आर का square हमने ऐसी लिखा, इस equal to, अब देखें, यहां पर यह क्या है, 676 है, अब हम ऐसा नंबर देखेंगे, जिससे 2 बार multiply करने पर, 676 आए, तो देखें, ऐसा नंबर है, 26, 676 आएगा, आप यहां पर करके देखें, देखें, 26 को 2 बार multiply कीजिए, 66 जा 36, 6 करी आया 3, 62 जा 12, 12 प्लस 3, 15, 26 जा 12 का 2, करी आया 1, 22 जा 4, 4 प्लस 1, 5, add कीजिए, इन यह 6 आएगा, यहा 5 प्लस 2, 7, 1 प्लस 5, 6, तो देखें, 26 को 2 बार multiply करने पर क्या आ रहा है, 676 आ रहा है, यानि, 26 का square क्या आ रहा है, 676, मैं ऐसे भी तो लिख सकती ना, कि 26 का square है, 676, या आप ऐसे कहा सकते हैं, कि 676 किसका square है, 26 का square है, तो 676 किसका square है, 26 का square, ठीक है, अब देखें, यहाँ भी square है, और यहाँ भी square है, ठीक है, तो square से square cancel हो जाएंगे, तो यहाँ क्या रहा गया, qr, is equal to, यहाँ क्या रहा गया, 26 cm, तो qr, क्या आ आ गया, 26 cm, हमें यही पता करने थी, कि यह जो side के वार है यह कितने centimeter है कितने centimeter है यह 26 centimeter ठीक है तो यह था question number 1 अब question number 2 देखिए अब question number 2 देखिए ABC is a triangle right angled at C कहा गया कि ABC एक triangle है right angled at C है देखिए right angle यानि 90 degree का angle ठीक है कहा गया है कि C पे 90 degree का angle बन रहा है if AB is equal to 25 centimeter अगर AB 25 centimeter है and AC is equal to 7 centimeter और AC 7 centimeter है find BC तो हमें इसमें BC फाइन करनी है तो देखिए यहाँ पर मैंने यह एक right angled triangle बनाई है ABC देखिए जिसमें कि AB 25 centimeter है AC 7 centimeter है और point C पे 90 degree का angle बन रहा है यह जो sign नहीं दिखाता है कि point C पे 90 degree का angle बन रहा है अब इसमें हमें यह जो side BC है यह find करनी है अब देखिए जो triangle ABC है यह एक right angle triangle है क्योंकि इसमें एक angle 90 degree का है तो देखिए अब देखिए right angle triangle पे Pythagoras theorem लगती है तो इस triangle में भी Pythagoras theorem लगेगी Pythagoras theorem कहती है कि एक right angle triangle में यह बड़ी side का square बाकी की two sides के square के समके equal होता है जो बड़ी side होती है वो hypotenuse होती है और बाकी की two sides में से एक side base होती है और दूसरी side height होती है तो यानि हम कह सकते हैं कि hypotenuse का square equal होता है base का square plus height का square तो using Pythagoras theorem in right angle triangle ABC तो देखिए हम इस right angle triangle ABC में Pythagoras theorem use कर रहे है Pythagoras theorem क्या कहते है कि hypotenuse का square equal होता है base का square plus height का square अब देखिए इसमें मैंने base का square plus height का square जो है equal to के इस तरफ लिखा है यह मैंने इस तरफ क्यों लिखा है क्योंकि इसमें देखिए मुझे ये base BC निकालना है बेस निकाल ला है तो इसलिए मैंने बेस को जाए इस तरफ लिखा है अब देखें बेस का स्क्वेर यहाँ पर बेस का है जो यह नीचे की चरफ साइड है बीसी यह बेस है तो बेस है यहाँ पर बीसी तो बेस का स्क्वेर यानि बीसी का स्क्वेर फिर प्लस हाइट का स्क्व के angle के सामने वाली side hypotenuse कहलाती है तो यहां पर देखें यह 90 degree का angle बन रहा है इसके सामने वाली side कौन सी है AB तो यह इसमें hypotenuse है तो hypotenuse का square यानी AB का square अब BC मुझे नहीं पता तो इसे मैं ऐसी लिख लूँगी BC का square फिर plus AC का square अब AC दी गई है 7 cm तो AC की जगा 7 आ गया ठीक है AC का square यानी 7 का square equal to AB का square AB का दी गई है 25 cm तो AB का square यानी 25 का square ठीक है अब देखें BC का square मैंने ऐसी लिखा plus 7 का square 7 का square यानी 7 को 2 बार multiply करेंगे 7 into 7 ठीक है तो देखें इनको 2 बार multiply करने पर क्या आएगा 7 7 ठीक है 49 तो 7 का square आ गया 49 is equal to 25 का square 25 का square यानी 25 को 2 बार multiply करेंगे देखें 25 को 2 बार multiply करेंगे 25 into 25 25 को 2 बार multiply करने पर आएगा 625 तो 25 का square क्या आया 625 तो मैं लिख लूँगे 625 अब देखें मुझे BC की value निकाले है तो मैं BC का square यहीं रहने दूँगी ठीक है और जो 49 है इसे equal to के दूसरी तरफ ले जाओंगी देखें यहां क्या है 625 अब 49 देखें प्लस का है जब equal to के दूसरी तरफ आएगा तो इसका sign change हो जाएगा यह minus 49 हो जाएगा ठीक है फिर देखें BC का square is equal to 625 में से 49 को minus करेंगे क्या आएगा 576 आएगा फिर BC का square यह मैंने ऐसी लिखा is equal to आप देखें यहां पर क्या है 576 अब मुझे ऐसा नंबर देखना है जिससे 2 बार multiply करने पर 576 आए तो देखें ऐसा एक नंबर है 24 जब मैं 24 को 2 बार multiply करूंगी तो multiply करने पर 576 आएगा देखें आप यहां पर multiply करके देख लीजे 24 को 2 बार multiply कीजे देखें 24 जा 16 का 6 carry आया 1 4 2 जा 8 8 प्लस 1 9 2 4 जा 8 2 2 जा 4 6 आए गया 9 प्लस 8 17 का 7 carry आया 1 1 प्लस 4 5 तो देखें 24 को 2 बार multiply करने पर क्या आ रहा है 576 आ रहा है यानि 24 का square जो है वो क्या है 576 मैं से ऐसे लिख सकते हूं या फिर आप यह कह सकते हैं कि 576 किसका square है 24 का square है तो देखें 576 किसका square है 24 का square है अब देखें यहां भी square है और यहां भी square है तो square से square cancel हो जाएगा यहां कहा रहा गया bc is equal to यहां कहा रहा गया 24 cm तो bc कहा गया 24 cm तो यह जो side है bc यह कितनी है 24 cm हमें यही पता करना था तो आज इस वीडियो में हमने question number 102 solve करा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe thank you कर दो